नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में साल 2020 चुनावी साल रहा, लेकिन 2021 में अब गांव की सरकार बनाने की कवायद में राज्य निर्वाचन आयोग पूरी तरह से जुट गया है। लगातार Panchayat chunav को लेकर नए नए अपडेट्स दिए जा रहे हैं, इसको लेकर विस्तृत गाइडलाइन भी दी गई है। लेकिन इन सब के बीच अब बताया ये जा रहा है कि किसी भी वक्त Panchayat chunav को लेकर अधिसूचना जारी की जा सकती है और इसके साथ ही नामांकन की शुरुआत भी होगी। अब किन किन पदों के लिए कितने नामांकन शुल्क लगेंगे, इसकी विस्तृत जानकारी आपको देते हैं। Bihar में Panchayat chunav को लेकर सभी जिलों को तैयार रहने का निर्देश दिया गया है। चुनाव की अधिसूचना कभी भी जारी हो सकती है। राज्य निर्वाचन आयोग ने Panchayat chunav में सभी पदों पर नामांकन के लिए शुल्क भी तय कर दिया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी डीएम को निर्देश दिया है कि पंचायत और ग्राम कचहरी चुनाव को लेकर अपनी तैयारी पूरी कर लें। अधिसूचना जारी होने के बाद डीएम अपने जिले में सभी छह पदों के नामांकन, नामांकन पत्रों की जांच, समय और प्रत्याशियों के नामांकन वापस लिए जाने की सूचना प्रकाशित कराएंगे। आयोग ने जिले अधिकारियों को कहा है कि नामांकन की अंतिम तिथि के बाद नामांकन पत्रों की जांच में तीन दिनों का अंतर नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही बता दें कि Bihar में Panchayat chunav को लेकर प्रत्याशियों के नामांकन शुल्क का निर्धारण कर दिया गया है। इसके अनुसार ग्राम कचहरी पंच व पंचायत सदस्य प्रत्याशी का नामांकन शुल्क ढाई सौ रुपए, यानी कि महिला प्रत्याशी एस सी एस टी व पिछड़े वर्गों के प्रत्याशी के लिए एक सौ पच्चीस रुपए, मुखिया व कचहरी सरपंच प्रत्याशी एक हजार रुपए, महिला प्रत्याशी एस सी एस टी व पिछड़े वर्गों के प्रत्याशी का पांच सौ रुपए, जिला परिषद सदस्य प्रत्याशी को दो हजार रुपए, महिला प्रत्याशी एस सी एस टी व पिछड़े वर्गों के प्रत्याशी का एक हजार रुपए नामांकन शुल्क के रूप में देना होगा। नामांकन पत्रों की जांच एक या एक से अधिक तिथियों को की जा सकती है। नामांकन पत्रों की जांच के बाद नाम वापसी की तिथि अधिकतम दो दिन हो सकती है। नामांकन का समय सुबह ग्यारह बजे से शाम चार बजे तक निर्धारित किया जाएगा। मतदान सुबह सात बजे से शाम पांच बजे तक होगा, जबकि मतगणना सुबह आठ से प्रारंभ होगी। आयोग के अनुसार Panchayat chunav में सभी पदों के लिए निर्वाची पदाधिकारी, सहायक निर्वाची पदाधिकारी की नियुक्ति की जाएगी। आयोग ने इसके साथ ही प्रत्याशियों, प्रस्तावकों की योग्यता और अयोग्यता के प्रावधानों की सूची भेजी है। तो आपको बता दें कि Bihar में अब Panchayat chunav को लेकर पूरी तैयारी की जा रही है। नामांकन शुल्क कितने देने होंगे किन पदों के लिए और आप जिस जाति से आते हैं उसके लिए कितने शुल्क देने होंगे, ये पूरी डिटेल हमने आपको इस वीडियो में दी है। इसके साथ साथ आपको ये बताते चले कि इस बार Panchayat chunav प्रमंडलवार तरीके से कराए जाएंगे। नौ चरणों में Panchayat chunav संपन्न होगा और रिजल्ट की घोषणा भी चरणबद्ध तरीके से कराई जाएगी। और इन सब के बीच जो बेहद खास बात है वो ये है कि पहली दफे Bihar में Panchayat chunav ईवीएम के जरिए कराया जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।